बयूरो नासीर अली की रिपोर्ट खबर चंदौली से राइजिंग संड वर्ड स्कूल मग्या में 25 वच 26 मार्ट शनिवार रविवार को दो दिवसिय नहशुद स्वास्थे शिविर का आयोजन किया जा रहा है। शिविर के पहले दिन शनिवार को महाविद्याले के डाइरेक्टर परवीन वार्सी ने मा सरस्वती जी की प्रतिमापर माल्यापर नुवदीप प्रज्वुलित कर शुभारम किया गया। शिविर में महाविद्यालय के छात्र छात्राएं, अभिभावक्त, अध्यापगग, शेत्र की महिलाएं वपुरुष तथा विद्यालय परिवार ने जांच्वे इलाज कराया। जिसमें गठिया रोग, नर्स्व जोडों का दर, सूजन, सातिका, कमरदर, स्पोर्ट इंजरी विशेशक या डॉक्तर गिरेंद, चर्म रोग विशेशक या डॉक्तर प्रनव सत्यराज पतेल, स्त्री रोग विशेशक या डॉक्तर शविना तथा बाल रोग विशेशक या दाइरेक्टर परवीन वार्सी ने राइजिंग संड वर्ड स्कूल मव्या शिक्षा के साथ साथ छात्र छात्राओं की बहतर स्वास्थी के प्रती सतर प्रहना पहली प्राथमिक्ता रहती है साथ ही शेत्र की महिलाएं वपुरूश अभिभावक वविद्याले परिवार की स्वास्थी पर ध्यान देने पर कार्य कर रही है जिससी लोगों को शिक्षा के साथ साथ स्वास्थे के लिए समय समय पर चिकित्स किये कैम्प के मार्ध्यम से इलाज किया जा सके जिले के सभी लोग बर्चर के ले सकते हैं जो चिकस्टक है वह वहां पर कमलापती यहां के लोगों के जो लोग है वहां से लोग आए हैं डॉक्टर यह जो बिदाले के बच्चों का भी चेक पुरा या और उनके अभिभागों का भी जी मेन अदेश सर यह हमारे बच्चों का भी डवलफमेंट हो और उनके साथ उनके जो पैरेंस हैं वह भी बच्चों के प्रती जागरूप हो इसी में से अगर गरामीड अंचल में जो यहां से कुछ दूरी पर हस्पीटल है इसके लिए तो अगर जो स्विर के माध्यम से लो स्विर लग रहा है इसका उदेश क्या है सर एक्चुली सर यह चेहत्र का अंदर में आपनी लोग को बहुत कम नौलज है एक हल्तिका अवेरनस के लिए अपना स्कूल अपना बच्चों एक बच्चों को साथ पेरेट्स पूरों यह अवेरनस करते है हम लोग बीमार बहुत स्टार्टिंग से हम क्लियर करते हैं बच्चों को भी अच्चा है एक हम करना सकता है तो यह में उज्चे से आवर बच्चों आवर स्टाफ आवर पेरेंस के लिए हम करते हैं